अगर आपके पास रखा है तयार अचार मसाला तब कोई भी अचार बनाना बहुत ही आसान हो जाता है तो चलिए आज हम बनाएंगे तयार अचार मसाले के साथ आवले का अचार सबसे पहले लेंगे आवले अचार बनाने के लिए हम एकदम फ्रेश आवले का चैन करेंगे आवलो में दाग बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए जिसी कि जब हम अचार बनाएं तो ये काफी दिनों तक खराब ना हो सबसे पहले हम लेंगे आवले और आवलो को बालेंगे देखी आप जितना भी अचार बनाना चाहती हैं उस हिसाब से कौंटिटी ले सकते हैं और उस कौंटिटी के हिसाब से आप उसमें अचार मसाला और नमक डाल सकते हैं उसकी भी मैं आपको विदी बताऊंगी कि किस तरह से आपको अचार मसाला और उसमें नमक डालना है आवलो को बालते हुए हमें ध्यार ठकना है कि हमें बहुत ज़्यादा नर्म आवले भी नहीं चाहिए आवले पकते हुए एकदम नर्म नहीं होने चाहिए इसको चलाते हुए चेक करते जाएं कि जब आवले से हलकी-हलकी कलिया अलग दिखने लगें उस टायम तक हमें आवले को उबालना है यहाँ पर देखी, मैं एक आवला आपको दिखा देती हूँ, कि इस तरह से इसमें देखी कलियां अलग होने लगी है बस हमें इस time तक ही आवले को उबालना है अब हम gas की flame को off कर देंगे इस से ज़्यादा आपले उबाले तो आवले एकदम बिक ogr जाएंगे इसलिए बहुत ज़्यादा आवलोगे भी नहीं उबालना है जब कलियां हलकी हलकी अलग दिखने लगें उस टाइम आप गैस की फ्लेम को आफ कर दीजिए और बस हम गैस पर से आवले उतार देंगे और इसका सारा पानी अलग कर देंगे पानी को अलग करने के बाद आवलों को अच्छे से ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम इनकी कलियां अलग करेंगी क्योंकि आवला बहुत ज़्यादा गर्म है और इस टाइम इसकी कलियां अलग भी नहीं होंगी इसलिए थोड़ा इसको rest दें, इसे ठंडा होने दें अच्छे से, उसके बाद इसकी कलियां अलग करें देखिए, आवले यहाँ पर अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, अब हम इसकी कलियां अलग कर लेते हैं देखिए हमने आवले को बहुत ज़्यादा नहीं उबॉला है इसलिए इसकी कलियां इस तरह से निकालिए और जो गुटली वाला पार्ट है उसको हटा दीजिए अब यहाँ पर देखिए आवले से गुटलिया अलग करने के बाद जितनी हमने आवले की क्वांटिटी लिए है उससे आवले कम बचेंगे इसलिए जब हम अचार मसाला और नमक इसमें एड़ करेंगे तो जितनी क्वांटिटी गुटलिया निकालने के बाद बचेगी उसके भी आमले हलके से गर्म है इसलिए इनको और ठंडा होने देंगे जब तक हम अचार मसाला तयार कर लेते हैं तो देखे ये वाला अचार जो है बहुत टाइम के लिए या साल भर के लिए हमें स्टोर करके नहीं रखने वाले हम इसको थोड़े टाइम के लिए यूज़ करेंगे इसलिए यहाँ पर इसको बनाने की विधी थोड़ी अलग है अगर आप साल भर के लिए अचार बनाते हैं और उसे स्टोर करके रखना चाहते हैं जिसके अचार कभी खराब ना हो साल वर तक खराब ना हो तो उसके लिए हमें थोड़ी अलग विदी से अचार डालना होता है तो ये थोड़े टाइम के लिए है एक से दो मेने के लिए आप इस तरह से अचार डालकर इस्तिमाल कर सकते हैं क्योंकि सरदियों का समय है और सरदियों में अचार जल्दी खराब नहीं होता है अब हम ले लेते हैं अचार मसाला यहाँ पर मैं ले रही हूँ 100 ग्राम अचार मसाला इस अचार मसाले की रेस्पी भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगे आप वहाँ से देख लीजिए इसकी साथ हमें लेना है 50 ml या 50 ml तेल यहाँ पर मैं गुट्ली निकालने के बाद आमली की मात्रा बता देती हूँ आमली की मात्रा है 500 ग्राम 500 ग्राम के हिसाब से हमें लेना है 100 ग्राम अचार मसाला और इसकी साथ हम लेंगे 25 ग्राम नमक हमने जो अचार मसाला लिया है उसमे नमक है लेकिन फिर भी अलग अलग تरह के अचार में नमक की मात्रा भी अलग अलग पड़ती है इसलिए हम यहाँ पर 100 ग्राम अचार मसाले के साथ 25 ग्राम नमक और लेंगे अब देखिए हमने जो 50 ml तेल लिया था उसको हम गर्म करेंगे फ्लेम को यहाँ पर मेडियम रखेंगे तेल को तब तक गर्म करें जब तक कि इसमें से धुआ ना आने लगे जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें से हलका सा धुआ उठने लगेगा और जैसे ही इसमें से हलका सा धुमा उठेगा हम गैस की फिलिम को ओफ कर देंगे और ओफ करने के बाद तेल को ठंडा होने देंगे चार से पांच मिनट तेल को ठंडा होने देंगे उसके बाद हम इसमें अचार मसाला डालेंगे अब ही यहाँ पर देखिए तेल बहुत जादा गर्म है इस टाइम अगर आप अचार मसाला इसमें डाल देते हैं तो अचार मसाला जल जाएगा इसलिए तेल को 3-4 मिनिट थंडा होने दें उसके बाद हम इसमें अचार मसाला डालेंगे अब देखिए 3-4 मिनिट हो चुके हैं और तेल हलका सा थंडा हो गया है क्योंकि तेल की क्वान्टिटी भी कम है इसलिए ये कम टाइम में थंडा हो गया है अब हम इसमें डालेंगे अचार मसाला देखिए हलके स्यूबाल के साथ इसमें जागाना बंद हो जाएगा और ये एकदम थंडा हो जाएगा और इससे की जो हमने अचार मसाला लिया है वो हलका सा भुन जाएगा और अचार मसाला जलेगा भी नहीं देखिए इस तरह है और अब हम इसे थोड़े देर चलाएंगे क्योंकि गड़ा ही गर्म है तो इसे थोड़े दोर और चलाएंगे और चलाने की साथ इसे थंडा होने के लिए रख देंगे जब एकदम थंडा हो जाएगा उसकी बाद ही हम कलियों में अचार मसाला मिक्स करेंगे और इसकी साथ ही इसमें नमक मिक्स करेंगे वो maintain हो जाता है एकदम बढ़ियां सा टेस्ट हो जाता है अचार का और क्योंकि किसी भी अचार में नमक की sufficient मात्रा होनी चाहिए नहीं तो दो या तीन दिन के बाद ही अचार में फपून लग जाती है और अचार खराब हो जाता है इसलिए अगर थोड़ा भी बहुत कम नमक ह हुआ तो अचार खराब हो जाएगा अब यहां पर देखिए मैंने कुछ टाइम के लिए यह अजार बनाया है इसलिए यहां पर तेल की मात्रा बहुत ही कम लिए अचार मसाले के साथ कोई भी अचार बनाना बहुत ही आसान हो जाता है हमें बस नमक की quantity का ध्यान रखना होत है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूचें और ऐसी ही रेस्पी के लिए मेरी चैनल पर मेरी साथ बने रहे हैं थैंक यू फॉर वॉचिंग मी